दोस्तों, diabetes टाइप वन और टाइप टू आप सभी को पता है कि ये कुछ खानों से बढ़ भी सकती है। कुछ खाने जो आप अपनी डाइट में ऐड कर लें उनसे टाइप वन और टाइप टू diabetes आपको हो भी सकती है। और कुछ ऐसे खाने हैं उनके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें जो कंपनीज हैं डाल देती हैं वो आपको पता नहीं लगता है कि उनके अंदर क्या कुछ डाल दिया है, पर वो आपकी दोनों तरह की diabetes टाइप वन और टाइप टू को बढ़ा सकती हैं। तो हम बात करेंगे पंद्रह ऐसे खानों के बारे में, ऐसी डाइट के बारे में जो आप हर रोज़ खा रहे हैं और उनके अंदर बहुत ज़्यादा सीक्रेट ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो आपके अंदर शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं और आपकी diabetes को बिल्कुल बहुत ज़्यादा बढ़ाकर आपकी बॉडी को डैमेज कर देते हैं। तो पहला जो इसके अंदर जो खाना है, जो आप शेल्फ पे जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, सुपर स्टोर में जाते हैं, वो लो फैट फूड। किसी भी जो खाने वाली पैकिंग वाली आइटम है उसके अंदर लो फैट फूड लिखा है तो आप समझ लें उसके अंदर है carbohydrates की मात्रा बहुत ज़्यादा होगी उसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। और जब ये ऐसे लो फैट फूड लिखे हुए आप खाएंगे उनके अंदर शुगर भी बहुत ज़्यादा मिलेगा, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ये खतरनाक हो सकता है। तो चौदह नंबर की बात करें वो है सॉसेस। हम जो भी रेड सॉस देखते हैं, जो पैकेज्ड सॉस देखते हैं, उसके अंदर दोस्तों तीन चीज़ें डालती हैं कंपनी। पहला है नमक, दूसरा है चीनी और तीसरा है फैट। ये तीनों एक तरह का खतरनाक कॉम्बिनेशन है जो आपके ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो आपको टाइप वन और या टाइप टू diabetes है, या आपके किसी आसपास में किसी को शुगर बढ़ रही है तो सॉस सभी तरह से बंद रखें, आपको ये नुकसान पहुंचा सकती हैं। तेरह नंबर का जो खाना है वो है बारबेक्यू सॉसेस। आजकल भारत में रुझान चल रहा है कि बारबेक्यू जो chicken है उसको फ्राइड करते हैं, उसके ऊपर जो हम बारबेक्यू सॉसेस लेके आते हैं मार्केट से, देखा गया है कि जो लगभग डेढ़ सौ ग्राम की जो सॉस की बॉटल होती है तो उसके अंदर लगभग सात ग्राम से भी ऊपर चीनी उसके अंदर पाई जाती है। तो अगर आप एक से दो चम्मच भी या आधी बॉटल भी वो आप सॉस की जो बारबेक्यू सॉस की chicken के ऊपर लगाते हैं तो बहुत सारी चीनी आपके अंदर चली जाती है, जो आपको टाइप वन या टाइप टू की तरह की शुगर अब बहुत ज़्यादा खतरनाक है। बारहवां जो खाना है वो है पैकेज्ड सूप। हम बहुत सारे अभी सर्दियाँ आने वाली हैं, सूप का इस्तेमाल करेंगे। diabetes वाले भी जो सूप है मार्केट से पैकेज्ड लेके आएंगे पाउडर, उसका आप घर पे सूप तैयार करेंगे तो बहुत ज़्यादा खतरनाक है ये, क्योंकि पैकेज्ड सूप के अंदर एक सिरप डाला जाता है जिसको बोलते हैं corn syrup. Corn syrup जब आपके शरीर के अंदर जो संरचना है उसके अंदर डाइजेस्ट होता है, वो हजम होता है, तब बहुत ज़्यादा चीनी निकलती है। जितना डायरेक्ट चीनी खाने से भी शुगर का लेवल नहीं बढ़ता है, उससे ज़्यादा corn syrup से बढ़ता है। तो corn syrup इसके अंदर डालते हैं ताकि ये आप जो सूप मार्केट से लेके आए हैं, जो पाउडर वाला सूप अभी पानी ऐड करेंगे वो एक तरह का गोंदनुमा बन जाए, तो corn syrup इसलिए डालते हैं। तो सूप से आप बहुत दूर रहें, सर्दियाँ आने वाली हैं, आपके लिए बढ़िया रहेगा। ग्यारहवां है वो है पैकेज्ड सलाद। जो आप सलाद लेके आते हैं या कहीं ना कहीं से आप सैलड खाते हैं किसी पैटीज़ में डालकर, और वो फ्रीजर में डाला हुआ है सैलड बहुत समय से, तो उसके अंदर carbohydrates बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं।
तो किसी भी आइटम के अंदर जो पैकेज्ड सलाद है वो आपने डालकर नहीं खाना है। हमेशा फ्रेश सैलड है, जैसे खीरा हो फ्रेश खाएं, वो फ्रोजन मत खाएं, नहीं तो आपकी शुगर का लेवल ब्लड में बढ़ सकता है। जो दसवां खाना है वो है कैंड फ्रूट। कैंड फ्रूट के बारे में ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि कैंड है ये थोड़ा बहुत इसके अंदर जो शुगर होगा, पर ऐसा नहीं है, इसके अंदर शुगर सिरप डाला जाता है। शुगर सिरप बहुत ज़्यादा जो diabetes का लेवल है, शुगर का लेवल है ब्लड में बढ़ा देता है और इसके अंदर कुछ प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं ताकि ये फ्रूट है, जैसे आप अनानास बाहर रख दें 15 से 20 दिन के लिए, उसको काट कर उसके अंदर उल्ली लग जाएगी, फफूंद लग जाएगी। तो ऐसे जो कैंड फ्रूट है वो ख़राब ना हो, जैसे सेब को काट के कैंड कर दिया गया, डिब्बे में बंद कर दिया है, सील कर दिया है, तो ख़राब ना हो, उसके अंदर प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं और सिरप डाला जाता है, तो बहुत ही खतरनाक कॉम्बिनेशन है। तो आप ये ना लें, ये आपकी वन या टू दोनों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। जो नौवां खाना है वो है protein bars. जो आप protein bars लेते हैं, चाहे किसी भी कंपनी के या मार्केट से आप खा लेते हैं, तो उसके अंदर शुगर बहुत ज़्यादा होती है, carbohydrates बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए हमेशा प्रोटीन अगर आपको लेना है तो हेल्थी प्रोटीन घर पे आप अपनी प्रोटीन की डाइट जो शुरू करें, जैसे चने खा सकते हैं आप, तो बहुत ही बढ़िया प्रोटीन के और भी बढ़िया सोर्सेस हैं, आप डाइट से ले सकते हैं। Protein bars बंद रखें क्योंकि उनके अंदर शुगर है बहुत ज़्यादा डाली जाती है। जो आठवां सबसे बुरा खाना है वो है स्पोर्ट्स ड्रिंक। बहुत सारे sports drinks इंडिया में भी मिलते हैं। स्पोर्ट्स ड्रिंक क्या होता है कि इनको लेने से साथ ही साथ एनर्जी आ जाती है। क्यों आती है? क्योंकि इनके अंदर शुगर बहुत ज़्यादा आती है। आपको पता है कि हमारा शरीर शुगर से काफ़ी सारी एनर्जी बनाता है, तो शुगर बहुत ज़्यादा इसके अंदर डाली जाती है। अगर आप sports drinks लगातार ले रहे हैं, आप diabetes के लेवल पे हैं, आपका शुगर लेवल 150 तक जाने लग गया है, तो स्पोर्ट्स ड्रिंक बंद कर दें, क्योंकि इतनी शुगर आपके लिए नहीं बनी है, नहीं आपको इतनी एनर्जी की ज़रूरत है। जिनका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा लो रहता है वो भी इसको बहुत देख के लें, क्योंकि इसके अंदर जो प्रिजर्वेटिव डले होते हैं वो आपकी सेहत को नुकसान पहुँचा सकते हैं। स्पोर्ट्स ड्रिंक ना लें। सातवां खाना है वो है आइसक्रीम। आइसक्रीम बहुत सारे लोग खाते हैं, बच्चों को भी जैसे diabetes है उनको भी कभी ना कभी हम दे देते हैं। तो आइसक्रीम जो diabetes टाइप वन और टाइप टू के लिए ख़तरनाक कम्बिनेशन है, क्योंकि इसके अंदर फैट, शुगर, ऑयल, ये तीनों का कम्बिनेशन है जो आपके लिए इनडाइजेस्टेबल भी है, आपका शुगर लेवल भी हाई कर देगा और आपके लीवर को भी डैमेज कर देगा, क्योंकि अगर लीवर आपका डैमेज हो गया तो टाइप वन और टाइप टू दोनों तरह की diabetes में आपका शुगर का लेवल कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। जो छठवां है वो है जूसस। हमें ज़्यादातर क्या देखने को मिलता है कि जूस लो ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो diabetes के लिए हेल्पफुल होता है। तो जूस से भी कभी कभार क्या होता है, शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाती है, आपको कोई ना कोई शुगर से जख्म हो गया है, आपको अस्थमा है, आपके लीवर के अंदर कोई ना कोई इशू हो गया, आपको पेप्टिक अल्सर हो गया है, तो उस दौरान आप जूसेस बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, ऊपर से आपका शुगर का लेवल बढ़ते जा रहा है, आपको diabetes है, तो आप ना लें।
उससे बढ़िया आप वो सारा फल खा लें, क्योंकि जूस के अंदर फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा कम होती है। तो पूरा फल खाएंगे, उसके अंदर आपको फाइबर भी मिलेगा और उसके अंदर जो जूस जो भी किसी फल का ले रहे हैं उसका जो विटामिन मिनरल है वो भी आपको बढ़िया तरीके डाइजेस्ट होंगे और आपका शुगर लेवल भी बैलेंस रहेगा। तो पूरा पूरा फल खाने की कोशिश करें, जूस से थोड़ा सा दूर रहें। जो पांचवा खाना है वो है french fries. French fries normal है, हर घर में मिलते हैं, पैकेज्ड भी बनते हैं, आप आलू से घर पे भी तैयार कर सकते हैं। तो diabetes नॉन डायबिटिक दोनों खा सकते हैं इसको और खा रहे हैं। पर अगर आपका शुगर का लेवल 150 तक हो रहा है तो आप french fries ना करें, क्योंकि आलू के अंदर बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट होते हैं। कार्बोहाइड्रेट वो एक तरह के तत्व हैं जो आपके शरीर में जब डाइजेस्ट हो गए, हजम होंगे, आपकी पाचन क्रिया के अंदर जाएंगे तो बहुत सारी चीनी छोड़ेगा कार्बोहाइड्रेट। तो french fries ना लें, इनसे दूर रहें। और चौथा है चॉकलेट। चॉकलेट से आप दूर रहें, ये तो आपको पता ही होगा, इसके अंदर बहुत सारा शुगर कंटेंट है, कैफीन होता है जो आपकी किडनी को डैमेज कर सकता है। तीसरा है वाइट ब्रेड और वाइट पास्ता। ये वाइट ब्रेड और वाइट पास्ता है, जब ये डाइजेस्ट होता है, हजम होता है, तो बहुत सारा ग्लूकोज बॉडी में निकलता है। तो वाइट ब्रेड और वाइट पास्ता से आप दूर रखें। काफ़ी सारे diabetes के जो पेशेंट हैं उनकी आदत है सुबह सुबह ब्रेड है 2 या 3 ले लेते हैं, फिर सोचते हैं कि उनकी diabetes का लेवल है वो नीचे क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि वो ग्लूकोज ही सुबह लेते इतना ले रहे हैं तो diabetes कहाँ से उनकी कम होगी। तो बहुत सारे carbohyड्रेट हैं इसके अंदर। वाइट ब्रेड को आप बंद रखें। होल ब्रेड आते हैं, होल व्हीट ब्रेड है, उसको आप इस्तेमाल करने की कोशिश करें, या इनसे दूर ही नहीं, सबसे बढ़िया है आपके लिए। दूसरा है पोटैटो चिप्स। पोटैटो चिप्स हैं, इनके अंदर कार्ब्स होते हैं। कार्ब्स का जैसे हम बात करें तो ये देखने को मीठे नहीं होते हैं, पर ये डाइजेस्ट होंगे जब आप इनको आप हजम करेंगे तो बहुत सारी चीनी आपके शरीर में निकलेगी। तो पोटैटो चिप्स को आप बंद रखें। और फर्स्ट है जो पहला है सबसे ज़्यादा जो डेंजरस इसके लिए है diabetes के लिए, सॉफ्ट ड्रिंक्स। लगभग एक सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर जो 300 सौ एम एल की आप जो सॉफ्ट ड्रिंक की किसी भी कोल्ड ड्रिंक की बोतल पीते हैं उसके अंदर लगभग 7 चम्मच तक अनुमान है कि चीनी उसके अंदर होती है जो उसके अंदर डाली जाती है। आप सोचते हैं कि डायरेक्ट चीनी के दाने तो दिखते नहीं है, पर ये केमिकल शुगर होती है जो लगभग 7 चम्मच शुगर के बराबर होती है। तो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, आपको किसी भी तरह की diabetes की कोई समस्या है, बढ़ती जा रहा है शुगर लेवल, बिल्कुल बंद रखें। होप आपको ये 15 सबसे बुरे खाने हैं इसके बारे में जानकारी लग गई होगी, इससे आप दूर रखेंगे अपने आप को। इससे बाद भी हम नई वीडियोस डालती रहेंगे diabetes के रिलेटेड, ज़रूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे फिर नई वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा आपका खाना खा रहे थे आज तक जो आप ये वीडियो देखने के बाद आपको पता लगा है आपको diabetes के लिए नहीं खाना चाहिए। ज़रूर कमेंट करके दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।